अस्सलाम वालेकुम, welcome to bird society. और आज की वीडियो का टॉपिक, जैसा कि आपको वीडियो के टाइटल से पता लग गया होगा, आज का जो टॉपिक है इसके अंदर मैंने उन सब लोगों की छितरौल करनी है जो जो पाकिस्तान के अंदर नकली australorp जो है ना वो लेके बेच रहे हैं। अच्छा, वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं आपको ये एक बात बताने लगा हूँ कि यार आज से तकरीबन पाँच से तकरीबन दस साल पहले, ठीक है, पाँच से जो दस साल पहले का अरसा था, इसके अंदर ना देसी के नाम से एक काले रंग का मुर्गा मिलता होता था जो लोग सदके के लिए इस्तेमाल करते थे, ठीक है। अब आप लोगों को समझ आ गई होगी, जो लोग पुराने हैं और जो लोग मतलब जिन्होंने देसी मुर्गियां काफी अरसे से रखी होंगी, उन सब लोगों को समझ आ गई होगी यार मैं किस मुर्गे की बात करूं जो बिल्कुल australorp की तरह का जो होता था और बिल्कुल काला रंग होता था, उसके ऊपर शाइन होती थी ग्रीन कलर की अगर धूप पड़ती थी, ठीक है, और लाल कलर की कलगी होती थी। तो आज उसी जो है ना चीज को मद्देनजर रखते हुए आज मैं इंशाल्लाह आप लोगों को बताऊंगा कि यार जो australorp के ऊपर पीछे लोगों ने जो है ना वो वबाल डाला हुआ है पाकिस्तान के अंदर, नकली ब्रीडें जो है ना वो देसी मुर्गियां क्रॉस करवा के, ठीक है, वो australorp आपको जो है ना बेच रहे हैं और तेरह तेरह सौ रुपए की, पंद्रह पंद्रह सौ रुपए की जो है ना असील मुर्गियों के रेट के ऊपर जो है ना वो आप लोगों को आम, जो है वो australorp मुर्गी जो है ना बेच रहे हैं। और वैसे ही देसी का रेट जो है ना वो आठ सौ हजार रुपए लोग ले गए हैं और australorp तेरह सौ पे चली गई है। तो सर आज का जो है ना टॉपिक बहुत सिंपल है। जब देसी मुर्गी आज भी जो रीजनेबल लोग बेच रहे हैं प्राइस पे, वो पाँच सौ, साढ़े चार सौ, चार सौ रुपये में इजीली मिल जाती है आपको, जिसने तकरीबन एक महीना रहता होगा, अंडे देने होंगे और आपका जो है ना माशाल्लाह से सर्कल स्टार्ट हो जाएगा अगर आप उनको परचेज करके अपने पास रखें और बिजनेस अगर आप करना चाहते हैं तो। बेसिकली चले वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलो यार आज जो है ना वो आज की वीडियो में आप लोगों को बताता हूं कि कहां से मसले मसाइल स्टार्ट हुए और आप किस तरीके से australorp की जो है ना वो पहचान कर सकते हैं कि यार ये australorp है, ये australorp नहीं है। और ठीक है, मैं आज आपको जो है ना बेसिकली तीन इनके जो है ना australorp की पहचान बताऊंगा जो आपकी देसी जो है ब्रीड के अंदर नहीं मौजूद। और अगर आपने डिफ्रेंशिएट करना है कि यार ठीक है ये australorp प्योरिटी में मौजूद है, ये australorp जो है वो क्रॉस में है, और जो ये मुर्गी है ना वो ना australorp है ना क्रॉस में है, बस वो देसी मुर्गी है जो लोग australorp के नाम से जो है ना वो आपको सेल कर रहे हैं। तो बेसिकली सबसे पहला जो है ना इसके अंदर फर्क आता है, वो सबसे पहला फर्क आता है, ये देखें, ये जो आपको स्क्रीन के ऊपर आंख का नजर आ रहा है, तो अब ये देख सकते हैं जो australorp की आंख है ना वो टोटली काले रंग की होती है या बहुत गहरी नीले रंग की आंख होती है, अगर कुछ लोगों को पता है इसका तो नील गहरा नीला रंग भी कहते हैं इसको, और इसके साथ साथ जो है वो इसको ब्लैक कलर की आंख भी कहते हैं। और अब आप इसी के साथ देख सकते हैं कि बिल्कुल australorp मुर्गा लग रहा है, लेकिन इसकी आंख चेक करें, ये जो है बिल्कुल भी australorp मुर्गा नहीं होता, ठीक है। दूसरी बात मैं आपको जो लेके चल रहा हूं वो है बॉडी स्ट्रक्चर। आंख का हो गया फर्क, ठीक है। अब आ जाते हैं बॉडी स्ट्रक्चर के ऊपर। अब मैं आपको दिखा रहा हूं कि ये जो सीधे हाथ पे जो मुर्गी है ना, ये australorp मुर्गी है। ये कौन सी मुर्गी है? ये australorp मुर्गी है। और जो आपके लेफ्ट हैंड साइड पे है, यानी कि आपके उल्टे हाथ पे मौजूद जो है मुर्गी, ये australorp का क्रॉस भी हो सकती है, ठीक है। और अगर इसकी बॉडी स्ट्रक्चर में ये जो बैंटम वाला पन होता है ना, फूली हुई होती है हल्की सी, सीना जो है वो पूरा गोलाई के अंदर होता है, ये अगर क्वालिटी मौजूद आपकी australorp में नहीं है तो वो टोटली तौर पर फेक आपके पास जो है ना australorp है, वो देसी का क्रॉस होगा या बेसिकली देसी मुर्गी होगी, लेकिन वो australorp नहीं होगी, ठीक है। और अब जो है ना मैं आपको तीसरा फर्क बताने लगा हूं यार, ये जो तीसरा फर्क है ना, ये अगर आप देख लें तो आपको जो है ना थोड़ा बहुत और क्लियर हो गया कि यार आपने आंख देख ली, आपने बॉडी का स्ट्रक्चर देख लिया, लेकिन अगर आपको फिर भी हल्का फुल्का डाउट है तो आप इसकी जो है ना कलगी को देख सकते हैं। अब ये कलगी में आप देख रहे हैं कि ये जो ऊपर की तरफ उभार आ रहे हैं, या आप इसको कह रहे हैं कि ये नुकड़े हैं या जो ये कोने बने हुए हैं, तो ये कोने सात कोनों से ज्यादा बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। सात कोनों से ज्यादा अगर इसके कोने निकले हुए हैं तो ये बिल्कुल भी australorp नहीं है, क्योंकि australorp ब्रीड के अंदर ये जो इनका सर का ताज होता है, सर के ताज में सात कोनों से ज्यादा कोने नहीं होते, ठीक है। तो आज मैंने आपको जो है वो बेसिकली australorp के बारे में बताया कि यार ठीक है, अब मैंने तो एक वीडियो बना दी थी कि यार australorp जो है ना बिल्कुल बेकार मुर्गी है। वो क्यों बेकार मुर्गी है, तो वो जो है ना यहाँ पे आई बटन आ रहा है, उस पर आप क्लिक करें और डायरेक्ट उस वीडियो पे चले जाएं तो आपको पता लग जाएगा यार ये australorp क्यों एक बेकार मुर्गी है, ठीक है। और उसके साथ साथ मैंने आपको बता दिए तीन फर्क। पहला फर्क ये है कि इसकी आपने आंख देख लेनी है कि यार ये काली है कि नहीं है, ठीक है। और दूसरी बात आपने देख लेनी है, इसका बॉडी स्ट्रक्चर बैंटम की तरह गोलाई में होता है, ठीक है। इसका बॉडी स्ट्रक्चर बिल्कुल बैंटम वाला नहीं है, लेकिन बैंटम की तरह सीना इसका गोलाई में मौजूद होता है, ठीक है। और तीसरी बात जो है, इसका सर के ताज है, मुर्गी का हो या मुर्गे का हो, तो दोनों के जो है ना वो कोने कम से कम सात हों, इससे ज्यादा हों तो आप कंफर्म कर लेंगे कि यार या तो ये क्रॉस में है मुर्गा या फिर ये बिल्कुल ही बैंटम नहीं है, कोई देसी नस्ल में से मौजूद है, ठीक है। तो ये तीन चीजें। और इसी के साथ साथ जाते जाते आपको मैं चौथी जो है ना वो टिप भी दे देता हूँ कि अगर ये सारी चीजें देख ली फिर भी अगर फॉर एग्जांपल बंदे को होता है यार ठीक है ये ऐसा है नहीं है, तो सर जो australorp मुर्गा होगा ना, आपने देखा होगा कि देसियों के अंदर जो है ना वो पीले रंग के पंजे आते हैं या वाइट रंग के पंजे आते हैं, तो आपने देखना कि australorp की जो नोक है वो भी जो है डार्क ग्रे कलर या ब्लैक कलर की, अव्वल तो ब्लैक कलर होना चाहिए, ठीक है, तो ब्लैक कलर की या डार्क ग्रे में भी अगर आ जाए तो वो इतना मसला नहीं है, लेकिन नोक और पंजे और पाँव का जो कलर है वो बेसिकली मैच करना चाहिए डार्क कलर के, डार्क ग्रे कलर के, जिसे आप गहरा सरमई कलर कहते हैं, तो ये इस कलर के जो है ना पंजे होने चाहिए। और उसके साथ नाक भी जो है, चोंच भी जो है जिसको आप बीक बोलते हैं, तो वो भी जो है ना ब्लैक कलर की, डार्क कलर की होनी चाहिए, ठीक है। आंख और उसके साथ चोंच और उसके साथ जो है ना पंजे, ये तीन कलर लाजमी तौर पे जो है ना आपको डार्क कलर में होने चाहिए। इसी के साथ आपको जो है ना पता लगेगा कि हाँ यार ये जो है ना australorp हमारी सही है, ये australorp हमारी नकली है। तो यार दोस्तों मुझे ज़रूर अपनी दुआ में याद रखिएगा और australorp खरीदने से पहले आप बिल्कुल जो है ना गौर करें। अगर किसी भी भाई ने जो है ना वो वीडियो आ, आ, उसको उस तक पहुंचाएं आप कि अगर उसने australorp खरीदनी है तो उसको ये पहले वीडियो आप भेज दें कि यार ये australorp है, ये australorp नकली है। तो इसी के साथ मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।